मैं अफजाल अंसारी जो लोगसभा का सदसे निर्वाचित हुआ हूँ सत्य निष्ठा से प्रतिज्या करता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रति सर्चीश रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंड़ता अप्चुन रखूंगा तथा जिस पत को मैं ग्रहन करने वाला हूँ उसके करतब्यों का शरद्धा पूर्वक निर्वान करूँगा इस पीकर हैं लोगसभा के उन्होंने आज हमें पत की शपत दिला दी हम उनके लिए आभार हैं और आपके माध्यम से अपने छेतर की जनता के लिए पूरवांचल की जनता के लिए उत्तरप्रदेश की जनता के लिए और देश की जनता के लिए देर सारी शुपकानूना और मुबारक बात देते हैं देखिए ये विशय है तीन नए कानून का विशय नहीं है अब उसको जो भारतिय साक्ष अधिनियम की संग्या दी गई या अलग-अलग नाम लिख लिए गए कानून तो था ही देश तो कानून के ही रास्ते से चल ला था रूल आफ ला तो था ही ये कन्फ्यूस करने के लिए मीडिया इस वक तीन नए कानून तीन नए कानून अब हमारे उत्तर प्रदेश में लोग इसी तरह से गढ़ना कर रहे हैं कि मानी अखलेश यादो जी जब चिफ्ट निश्टर थे तो उन्होंने जो गाड़ियां चलाई थी उसका नंबर रखा था एक सव नंबर उसको भारती जंतापाड़ी के सरकार आ गई तो एक सो बारा कर दिया उसी तरह से इन्होंने कुछ नाम बदले हैं बाकी कानून में क्या बदलाव किया गया है अब उसको अध्यन करने की जरूखत है देखा जाएगा प्रिक्टिकल क्या है कानून विद और उसके जानकार देखना यह है कि कानून हर कानून अच्छा होता है उसका दुरुपयोग जो किया जाता है वो बहुत बुरा होता है तो इस सरकार में कानून का लगातार दुरुपयोग किया जाता रहा है वो पुराने कानून का भी दुरुपयोग किया गया अब आगे नए कानून का जो चुनोती देता हूं, हिम्मत है, तो आप अपनी बुल्दोजर की कारवाई का एक कानून बना दीजे, हमारे देश की नियाय पालिकाओं को शिथिल करके, उनके अधिकारों का हनन करके, आप ही आरोप लगाओगे, आप ही सजा दे दोगे, तो नियाय पालिका की जरूत क्या ह देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए, हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन दबाना न भूलें